सो गाइस सबसे ऊपर जो पहला Word है वो है आप लोग का emblossom. Emblossom मीन्स होता है फ्रेंड्स आप लोग का फूलों से ढाकना, या आप लोग लिख सकते हैं फूलों से सजाना, ठीक है। दोनों नोट कर लीजिएगा, दोनों होता है जो कि फूलों से ढाकना या फूलों से सजाना, emblossom. दूसरा Word friends embody. Embody means होता है फ्रेंड्स साकार रूप प्रदान करना। आप लोग यहाँ पर पूरा लिख लीजिएगा, साकार रूप प्रदान करना, embody. तीसरा Word friends embog. Embog means होता है फ्रेंड्स दलदल में डुबोना, okay. E M B O G, embog का मतलब दलदल में डुबाना। और यहाँ पर जो नेक्स्ट Word है वो है आप लोग का एम्बॉग। एम्बॉग मीन्स होता है फ्रेंड्स नदी की तरह बह निकलना, ओके। यहाँ पर देखिए पांचवा Word friends embolden. Embolden means होता है फ्रेंड्स साहसी बनना, ठीक है, या साहस देना या उत्साह देना या हिम्मत बांधना, ओके। चार बताए हैं आप लोग को, चारों को नोट कर लीजिएगा। embolden का मतलब साहसी बनना, हिम्मत बांधना, साहस देना, उत्साह देना, ठीक है। यहाँ पर देखिए एम्बोल्डन, यहाँ पर नेक्स्ट Word है फ्रेंड्स आप लोग का emboldener. emboldener का मतलब होता है उत्साह देने वाला। और इस वीडियो का जो लास्ट वाला Word है फ्रेंड्स वो है आप लोग का एम्बुजम। एम्बुजम का मतलब होता है आलिंगन करना, मतलब कि गले लगना, ठीक है, या गले लगाना। चलिए एक बार और रिपीट करते हैं। यहाँ पर सबसे ऊपर जो बताए हैं वो है आप लोग का emblossom, फूलों से ढाकना या सजाना। दूसरा Word बताया फ्रेंड्स आप लोग को embody, साकार रूप प्रदान करना। एम्बॉग तीसरा Word है आप लोग का दलदल में डुबाना। एम्बोग मीन्स होता है फ्रेंड्स नदी की तरह बह निकलना। embolden मीन्स होता है फ्रेंड्स साहसी बनना या हिम्मत बांधना या साहस देना या उत्साह देना। emboldener का मतलब होता है उत्साह देने वाला। और जो लास्ट बताया फ्रेंड्स एम्बुजम का मतलब होता है आलिंगन करना या गले लगाना।